नमस्कार साथियों, Reasoning Life by Deepak sir आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने एजुकेशनल परिवार में आप सभी का तहे दिल से अभिनंदन स्वागत करता हूं साथियों। मेरे प्यारे साथियों, आज अपन एक बहुत अच्छे फैक्ट के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। ये फैक्ट आपने भी आपके दिमाग में भी आया होगा कभी ना कभी, तो इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन अपन कर लेते हैं साथियों। डिस्कशन क्या कर, करने वाले साथियों, डिस्कशन ये करने वाले कि आकाश का जो रंग होता है, ये आकाश का रंग जो होता है साथियों नीला क्यों दिखाई देता है। तो आकाश का रंग नीला कैसे दिखाई देगा, तो इसके बारे में अपन थोड़ा सा यहां पर फैक्ट जानने की कोशिश करते हैं। पृथ्वी पर रहने वाले प्रत्येक मनुष्य प्रतिदिन आकाश की तरफ जरूर देखते हैं साथियों। आप भी देखते हो, मैं भी देखता हूं, सभी लोग देखते हैं। और सभी जब देखते हैं तो उनके दिमाग में एक बात जरूर आती है कि सर ये आकाश का रंग जो होता है वो नीला क्यों होता है। साथियों, आकाश का रंग जो नीला होता है वो प्रकाश के प्रकिरण के कारण होता है साथियों। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये प्रकाश का प्रकिरण होता क्या है साथियों। प्रकाश का जो प्रकिरण होता है इसके बारे में यहां पर अपन थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं साथियों। प्रकाश का जो प्रकिरण होता है वो क्या होता है साथियों, जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें अति सूक्ष्म आकार के जो कण होते हैं, इन कणों के द्वारा प्रकाश का कुछ भाग सभी दिशाओं में फैल जाता है और इस घटना को प्रकाश का प्रकिरण कहते हैं साथियों। देखो लाल रंग, लाल रंग के प्रकाश का प्रकिरण सबसे कम होता है जबकि बैंगनी का सबसे ज्यादा होता है। अगर इनमें देखा जाए साथियों कि लाल रंग का और बैंगनी रंग की बात करें तो लाल रंग से 16 गुना ज्यादा किसका होता है, बैंगनी कलर का होता है। इसलिए इसकी अगर मैं बात करता हूं साथियों, तो अगर मैं बात करूं आकाश का रंग जो होता है वो आकाश का रंग नीला ही क्यों दिखाई देता है। अब आपके दिमाग में सर रंग तो अगर आप बैंगनी बता रहे हो, लाल बता रहे हो, लेकिन नीला ही क्यों दिखाई देता है। तो इसकी बात अगर अपन चर्चा करें साथियों तो सूर्य के प्रकाश की किरणें की बात करूं तो सूर्य के प्रकाश की जो किरणें है जब वायुमंडल से गुजरती है तो मार्ग में आने वाले जो धूल के कण होते हैं वो अन्य पदार्थों के जो सूक्ष्म कण होते हैं साथियों, इसका प्रकिरण होता है। बैंगनी व नीले रंग का प्रकाश की बात करें साथियों तो बैंगनी व नीले रंग का जो प्रकाश है का प्रकिरण लाल रंग की अपेक्षा 16 गुना ज्यादा होता है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। अतः बैंगनी और नीला प्रकाश चारों ओर से फैल जाता है और यह प्रकाश जो है, यह फैला हुआ जो प्रकाश है साथियों हमारी आंखों तक पहुंचता है। जब हमारी आंखों तक पहुंचेगा जिसके कारण आकाश हमें कैसा दिखाई देता है, नीला। यदि वायुमंडल ना हो तो सूर्य के प्रकाश में प्रकिरण नहीं होगा साथियों। वायुमंडल नहीं हो यानी कि वायुमंडल इंपॉर्टेंट रोल वहां पर अदा करता है, जिसके कारण आकाश हमें काला दिखाई देता है। और यही कारण है कि चंद्रमा तल से देखने पर हमें क्या दिखाई देगा साथियों, काला दिखाई देगा। जिसके अगर मैं बात करें साथियों तो ये जो फैक्ट था बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट था, मेरे दिमाग में जरूर आता है, इसलिए मैंने आपसे शेयर किया। <coughs> धन्यवाद साथियों। इसी प्रकार के फैक्ट के लिए चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा साथियों।